के उत्तरकाशी से है, जहां पर टनल हादसे के बाद से ही लगातार पिछले कई दिनों से रेस्क्यू ऑपरेशन जारी और माना जा रहा है कि कुछ ही घंटों में अब सफलता भी मिलने वाली है। तो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, अब कुछ ही घंटों का और इंतजार रह गया है जब गुड न्यूज सामने आने को है। लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है और माना जा रहा है कि कुछ ही समय में जो इकतालीस मजदूर इस टनल के अंदर फंसे हुए हैं उन्हें सुरक्षित बाहर निकाल लिया जाएगा। तो सिलक्यारा टनल में रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है। आज दिन भर ऑगर मशीन को लेकर मुश्किलें आती रहीं क्योंकि मशीन के आगे बार बार रुकावट आई। अभी भी ऑगर मशीन के आगे रुकावट आने से बोरिंग का काम फिलहाल बंद है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही काम शुरू होगा और मजदूरों को निकाल लिया जाएगा। पिछले चौबीस घंटे में तकरीबन एक दशमलव आठ मीटर टनल पर काम हुआ और अब तक छियालीस मीटर से ज्यादा एस्केप टनल बनाई जा चुकी है और तकरीबन दस मीटर के आसपास पाइप और डाला जाना बाकी है। तो एन डी आर एफ की टीम और एक्सपर्ट्स भी लगातार मौके पर मौजूद हैं, जिसकी तस्वीरें भी इस वक्त आप देख पा रहे हैं। आगे बढ़ने की कोशिश लगातार की जा रही है। उत्तराखंड सी एम pushkar singh dhami और केंद्रीय राज्य मंत्री वी के सिंह ने भी टनल साइट का दौरा किया और रेस्क्यू का जायजा लिया गया। तो फिलहाल की कंडीशन ये है कि ऑगर मशीन का काम रुका हुआ है और दस मीटर से ज्यादा अभी ड्रिलिंग भी बची है। तो एक और ये तस्वीर देख पा रहे हैं उत्तराखंड के उत्तरकाशी से, जहां पर लगातार एन डी आर एफ की टीम पिछले कई दिनों से जुटी हुई है ताकि इकतालीस मजदूरों की जान बचाई जा सके।
उत्तरकाशी की सिलक्यारा सुरंग में फंसे इकतालीस मजदूरों को निकालने के लिए बचाव अभियान लगातार जारी है। पूरे देश को यह उम्मीद थी कि आज का सूरज एक नई खुशखबरी लेकर आएगा, लेकिन रेस्क्यू में फिर से एक बाधा ने कुछ देर के लिए काम को रोक दिया। हालांकि कुछ समय बाद ही उस बाधा को भी हटा दिया गया, जिसके बाद फिर से पूरे देश को आस थी कि सभी मजदूर सही सलामत कभी भी बाहर आ जाएंगे। लेकिन हर बीतता पल उम्मीदों के कल पर जाकर टिक जा रहा है।
लगातार पिछले ग्यारह दिनों से ये मजदूर इसी टनल के अंदर साठ मीटर अंदर फंसे हुए थे और हर किसी को इस वक्त का इंतजार था कि आखिर तमाम एजेंसियां और सरकार के प्रयासों से जो आधुनिक मशीनों के जरिए इन मजदूरों को बाहर निकालने की कोशिशें की गई, कई बार कोशिशें नाकामयाब भी हुई, लेकिन मेहनत और साथ ही साथ कुशल रणनीति के बल पर एक कोशिश की गई और उस कोशिश को कामयाब होते यहां पर अब सब देख रहे हैं। रात के वक्त में काफी दिक्कतें जरूर आई हैं, सरिया को काटा जा रहा है और अभी भी आप वो आवाजें सुन रहे हैं कि किस तरीके से वहां पर सरिया को काटने का काम चल रहा है। माना जा रहा है कि कुछ ही देर के बाद वो Mission पूरा हो जाएगा, वो ऑपरेशन पूरा हो जाएगा जिसके लिए जद्दोजहद पिछले कई दिनों से लगातार चल रही है। उत्तराखंड की सरकार की बात करें, केंद्र सरकार की बात करें, लगातार तमाम बड़े बड़े विशेषज्ञों की बात करें, लगातार एक्सपर्ट्स की बात करें जो यहां पर पिछले कई घंटों से, कई दिनों से डटे हुए हैं इस ऑपरेशन को कामयाब बनाने के लिए।
वैसे भी एक बात तो तय है कि रेस्क्यू ऑपरेशन अब अपने आखिरी पड़ाव में है। आपको बता दें कि छह मीटर की पाइप को धकेलने में छह घंटे लगते हैं। टनल रेस्क्यू ऑपरेशन की जिम्मेदारी संभाल रहे अधिकारी भी पूरे मामले में फूंक फूंक कर कदम रख रहे हैं, क्योंकि इस रेस्क्यू ऑपरेशन पर मुख्यमंत्री pushkar singh dhami से लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक की नजर है। मुख्यमंत्री लगातार मजदूरों का हौसला बढ़ा रहे हैं।
pushkar singh dhami बोल रहा हूँ। राम राम। अ, कैसे हैं आप लोग? अच्छा, चलिए भाई, बहुत हम लोग बिल्कुल पास पहुंच गए हैं और बड़ी आप लोगों की हिम्मत है और बहुत ही आप लोगों के लिए सब लोग प्रार्थना कर रहे हैं यहाँ और हम लोगों को उम्मीद भी है। मैं भी रात से आ गया हूँ, जनरल साहब भी आ गए हैं यहाँ पर और प्रधानमंत्री जी रोज आप लोगों के बारे में रोज रोज चिंता कर रहे हैं, रोज अपडेट लेते हैं मुझे सवेरे सात बजे। आज भी अभी आया है, अभी बताया है बिल्कुल पैंतालीस मीटर से आगे हम लोग आ गए हैं और मुश्किल से दस मीटर और आना है। बीच बीच में क्या है कि सरिया वगैरह आ जा रही है ना ये तो। हाँ, तो आप लोगों को पता ही है, थोड़ा सा ये है कि हिम्मत बता के और किसी सबकी तबीयत वगैरह अच्छी ठीक है ना वहाँ पर? चलिए, नहीं नहीं चिंता एक्चुअली में नहीं, बहुत अ, सब लोगों की दुआ है कि जल्दी से जल्दी सब लोग बाहर आ जाएंगे। हम लोग प्रार्थना कर रहे हैं और यहाँ पर सारी चीज़ें एम्बुलेंस की व्यवस्था कर रखी है बाहर, जैसे ही आप लोग बाहर आएंगे अस्पताल की व्यवस्था है, उसके अलावा जो भी सब इंतजाम हो सकते हैं वो सारे के सारे हम लोग कर रहे हैं।
उत्तरकाशी में चल रहा रेस्क्यू ऑपरेशन किसी चुनौती से कम नहीं है, क्योंकि हिमालय क्षेत्र के भूविज्ञान को लेकर आप कोई भविष्यवाणी नहीं कर सकते, रख सकते हैं तो केवल उम्मीद, क्योंकि अब बचाव अभियान उस मोड़ पर है जहां से मजदूरों को पाइप के जरिए आसानी से निकाला जा सकेगा।
तो इसके अंदर भी डेफिनेटली इवेंट, पोस्ट इवेंट एक एनालिसिस की जाएगी डिजास्टर के बारे में। The technical aspects will infallibly be addressed by the ministry and their organizations to see where things went wrong, where can they be improved. मैं तो लोगों को ये बता रहा हूं, basically an example I am saying is, if a civil aviation aircraft crashes with a couple of passengers, do we put an end to all flying?
We don't. We know that there are mistakes which can be made. Technologies are challenging. hundred percent and more can never be assured. But here I think the technologies are sufficiently developed and they are developing. It's an on-the-job training all the time which is happening.
मंगलवार को सिलक्यारा सुरंग के भीतर फंसे मजदूरों की पहली तस्वीर सामने आई थी। इससे पहले टीम को सफलता मिली और छह इंच का दूसरा फूड पाइप मजदूरों तक पहुंचा दिया गया था। उसके बाद से ही मजदूरों के लिए फिर से नई सुरंग पाने की उम्मीदें बरकरार हैं और इसी उम्मीद पर पूरे देश की निगाहें बनी हैं, क्योंकि रेस्क्यू ऑपरेशन बेहद करीब पहुंच चुका है। Bureau report, news eighteen.
तो उम्मीदें बरकरार है, रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। फिलहाल यहां वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का।